Hello everyone, Dustt Fragrance YouTube channel में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है और आज एक Farm vlog आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। Farm vlog में आप लोग जो बछेरी दिख रहे हैं इन सब के बारे में आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। आज हम लोग एक फार्म विजिट किया हमने और ये फार्म का नाम है Balothia stud farm. Balothia stud farm जो कि फेमस है पैलेस लाइन के लिए। पैलेस लाइन को प्रमोट करते हैं बालोठिया स्टड फार्म और पैलेस लाइन का ही पालन करते हैं। अश्व पालन इनका जो है वो ख़ास तौर पे जो जिन जिस ब्रीड पे ध्यान दिया गया है वो है पैलेस लाइन। सो अभी आप जो ये छोटी सी खूबसूरत फिली देख रहे हैं, ये लगभग डेढ़ महीना की है और डेढ़ महीने में बहुत ही खूबसूरत इसकी बनावट, इसका स्ट्रक्चर, इसका प्रोफाइल, एवरीथिंग जो आप देख पा रहे हैं। ये है नवलगढ़ में एक घोड़ा युवराज, युवराज वरखाना लाइन से आता है और इसकी डैम जो कि बालोठिया स्टड फार्म की होम ब्रीड है और जिसका नाम है Chakori. So Chakori is a very beautiful brood mare जो कि बालोठिया स्टड फार्म की होम ब्रीड है और यहाँ यहाँ की एक ख़ास घोड़ी है। और फर्स्ट फोल चकोरी का ये है युवराज वर्सेस चकोरी। सो <clears throat> बहुत ही कमाल की ये बछेरी है और आप लोग देख पा रहे हैं इसका नखरा, इसका एटीट्यूड, इसकी बनावट, इसकी चंचलता बहुत ही खूबसूरत है, देखते ही बनती है। सो वरखाना versus palace line. So Chakori जो कि इस बछेरी की डैम है, उसकी अगर हम बात करें तो उसका सायर है आर्यन। आर्यन दोस्तों बहुत ही अच्छी ब्लड लाइन से आता है, जिसके बारे में आपको मैं बताऊंगा। और आर्यन ज़्यादातर लोग तो जो कि मारवाड़ी घोड़ों में हैं वो लोग पहचान ही जाएंगे कि आर्यन कौन सा घोड़ा है। सो आर्यन है राजस्वरूप पैलेस लाइन का घोड़ा।
राजस्वरूप सुल्तान का था, सुल्तान के बाद राजस्वरूप राजस्वरूप का आर्यन और आर्यन एक सुरंग रंग का घोड़ा है जो कि इस व्लॉग में मैं आपको उसको भी इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ और जो लोग जानते हैं उनको <clears throat> तो पहले से ही पता है। और ये घोड़ी इसी फार्म की ख़ास घोड़ी है जो कि काफ़ी अच्छे अच्छे बच्चे इस फार्म में दे चुकी है। आर्यन और ये घोड़ी कोयल के खूब बच्चे जो हैं वो बड़े बड़े स्टड फार्म्स में अच्छे अच्छे घरों में हैं और काफ़ी अच्छे बच्चे कोयल ने अब तक प्रोड्यूस किए हैं। कोयल आती है फूलमाल लाइन से। सो फूलमाल लाइन और पैलेस लाइन का कॉम्बिनेशन बच्चों में रहता है और काफ़ी अच्छे अच्छे बच्चे कोयल ने प्रोड्यूस किए हैं, आर्यन और कोयल। चकोरी एक ख़ास घोड़ी यहाँ की होम ब्रीड है, वो भी आर्यन का ही प्रोडक्शन है, आर्यन का ही रिज़ल्ट है। और फूलमाल लाइन की ये घोड़ी काली रंग की जो आप घोड़ी देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये लोग, ये घोड़ी है कोयल और कोयल ने बहुत अच्छा प्रोड्यूस किया है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स दिए हैं। इसकी बनावट आप लोग देख ही रहे हैं, किस तरह की इसकी बनावट है, किस तरह की इसकी नेक प्रोफाइल है, किस तरह का इसका फेस प्रोफाइल है। और लगभग 18 टू 20 इयर्स के अप्रॉक्स इसकी एज है और अभी भी आप इसका नखरा देख रहे हैं, करंट देख रहे हैं। और ये एक और बच्चा आर्यन और चकोरी आर्यन और कोयल का जो आप आपने देखा स्क्रीन पे। और <clears throat> ये घोड़ी कोयल का जो बच्चा भी आपको मैं फिर से स्क्रीन पे दिखाऊंगा। सो काफ़ी अच्छे बच्चे प्रोड्यूस कोयल कर रही है Bhalothia Stud Farm पे, जो कि तारीफ़ काबिल है। बहुत ही सुंदर इसकी बनावट है। और फूलमाल लाइन की ये ख़ास बात है कि ये बहुत ही तेज़ तर्राट और होने के साथ साथ बहुत ओबीडिएंट भी है, बहुत स्वामी भक्त भी है। फूलमाल लाइन के ब्लड में ही ये है, जब तक मालिक नहीं है वो किसी के किसी को एंटरटेन नहीं करते हैं। मालिक के ये लोग बहुत वफादार होते हैं, मालिक को पहचानने वाले ये घोड़े होते हैं। और अगर राइडिंग की बात हो और अगर कहीं लंबा निकलने की बात हो तो फिर फूलमाल लाइन पीछे हटने वालों में से नहीं है। फिर ये लोग ये लोग अपने ऊपर एक चैलेंज सा लेते हैं कि हमें सबसे आगे रहना है। सो फूलमाल लाइन की एक ख़ास बात है और फूलमाल लाइन में बनावट जो आप देख रहे हैं कोयल की this is the the ideal structure of Phulmal. यही एक ये एक आप इसको आप बेंचमार्क मान सकते हैं फूलमाल लाइन का। और ये है दोस्तों आर्यन। इसके काफ़ी बच्चे मारवाड़ी अश्व जगत में अपना बहुत अच्छा नाम कर रहे हैं, जिसमें से आता है स्वास्तिक, देवराज, बहुत सारे स्टड फार्म्स में घोड़ियाँ इसका ही बहुत ख़ास रिज़ल्ट चकोरी जो कि इसी स्टड फार्म में खड़ा हुआ है, बहुत ही लंबी चौड़ी और बहुत ही सुंदर बनावट की एक घोड़ी। और जितने भी आप इसके बच्चे जिस भी स्टड फार्म में देखेंगे, आपको देख के मज़ा ही आएगा। नायाब जो कि लास्ट पुष्कर फेयर में विनर रहा, वो भी इसी का बच्चा है, नायाब बछेरा, जो कि अमन बगड़िया जी के पास में है, हनुमानगढ़ में। और अभी वो काफ़ी अच्छा नाम कर रहा है मारवाड़ी अश्व जगत में। और बहुत सारे स्टड फार्म्स पे इसके मेल और इसकी फीमेल्स बहुत अच्छा नाम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। सो आर्यन है राजस्वरूप का, राजस्वरूप सुल्तान पैलेस लाइन। आज की डेट में मारवाड़ी अश्व जगत में अगर जो घोड़े अच्छे प्रोड्यूस कर रहे हैं, उनमें से अगर टॉप फिफ्टीन, टॉप ट्वेंटी या ये कहो कि टॉप टेन की लिस्ट बनाई जाए तो उसमें से आर्यन भी कहे, आर्यन का भी नाम शुमार है और आर्यन बहुत अच्छा ब्रीड कर रहा है, जो कि सब लोग जानते हैं। आर्यन लगभग आठ साल का घोड़ा है, आठ नौ साल का, और बालोटिया स्टड फार्म का किंग है। यहाँ पे <clears throat> बहुत ख़ास तौर पे इसका एक बड़ा सा पैडक बनाया हुआ है, खुला पैडक, और ये वहीं पे रहता है। रात को ये रूम में जाता है। बहुत ख़ास मिट्टी जो कि बालोटिया स्टड फार्म का फार्म अब है। पहले अजमेर रोड पे जयपुर में मेन सिटी में इनका फार्म था, जहाँ पे बहुत महँगी ज़मीन, बहुत ख़ास लोकेशन पे खुली ज़मीन में घोड़ों को रखा जाता था और वहाँ पे आर्यन रहता था और अब शिफ्ट कर दिया गया है थोड़ा सा आउटसाइड में अजमेर रोड पे और वहाँ पे आर्यन है और आप लोग विज़िट कर सकते हैं बालोटिया स्टड फार्म बहुत ही ख़ास व्यवस्थाओं में। <clears throat> यहाँ के घोड़े रहते हैं और ये भी राजस्वरूप का ही एक रिज़ल्ट है, ग्रे कलर का राजस्वरूप का एक रिज़ल्ट जो कि अब तक का सबसे लेटेस्ट रिज़ल्ट है राजस्वरूप का। इसके बाद राजस्वरूप का को ब्रीड नहीं करवाया गया और ये लगभग नौ से दस महीने का बच्चा है और काफ़ी सुंदर बनावट का बच्चा है। राजस्वरूप का ही ये बच्चा है, राजस्वरूप भाई सुल्तान। पैलेस लाइन में जो राजस्वरूप घोड़ा है और पैलेस लाइन के घोड़ों की ये ख़ास बात है कि वो इजीली अवेलेबल नहीं है सबके लिए। पैलेस में कोई भी किसी की भी एंट्री आम तौर पे नहीं है और बहुत सिलेक्टेड घोड़ों और सिलेक्टेड घोड़ों वालों के लिए यहाँ के घोड़े अवेलेबल होते हैं। So Balothia stud farm is very close to palace and वहाँ से काफ़ी अच्छे बच्चे जो कि बालोटिया स्टड फार्म ने लिए भी हैं और पैलेस लाइन को मेंटेन स्टैंडर्ड मेंटेन करने में भी बालोटिया स्टड फार्म का बहुत एक ख़ास और अनूठा योगदान है। और हमेशा पैलेस लाइन को प्रमोट करने में भी बालोटिया स्टड फार्म का एक अभिन्न अंग है, अभिन्न नाम है, जिसको बहुत प्रमोट किया गया है बालोटिया स्टड फार्म के द्वारा। और ये बच्चा भी राजस्वरूप का ही है और ये ग्रे रंग का एक नौ दस महीने का बछेरा है, जो कि आने वाले टाइम में मारवाड़ी अश्व जगत में अपना एक एक विशेष नाम करने वाला है। इसकी नेक प्रोफाइल, इसका फेस प्रोफाइल, इसका लेंथ, इसका चेस्ट, आप सब जो देख रहे हैं ये पैलेस लाइन में बहुत फाइन जो बच्चे हैं उनमें से एक इसको कह सकते हैं। पैलेस लाइन में कहीं ना कहीं ब्रॉडनेस और हाइट, बॉडी स्ट्रक्चर, लेंथ, ये सब तो आता ही आता है। इस बछेरे में जो ख़ास बात है वो शार्पनेस भी है। पैलेस लाइन के टेम्परामेंट और बिहेवियर और एटीट्यूड के साथ में शार्पनेस यानी कि sharp face, sharp neck, neck का प्रोफाइल बहुत सुंदर है, हेड करेज बहुत अच्छा है और एटीट्यूड बहुत अच्छा है। उस हिसाब से पैलेस में ख़ास तौर पर ख़ास तौर पर राज स्वरूप की बात की जाए तो उसमें से बहुत ही अच्छा बछेरा ये है।
इसका हमने खुले का भागते दौड़ते का वीडियो बनाया और काफ़ी मज़ा उस शाम को आता है या उस सुबह को आता है जब घोड़ों के साथ मेरी सुबह या शाम होती है। सो ये भी एक शाम घोड़ों के साथ ही हमने बिताई और बहुत अच्छी जानकारियाँ भी stud farm Balothia stud farm से मिलती है, क्योंकि विकास जी बालोठिया के जो फादर हैं धर्म सिंह जी बालोठिया, जो कि काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रखते हैं मारवाड़ी घोड़ों को लेके और काफ़ी सुलझे हुए और काफ़ी अच्छे इंसान हैं और जिनसे काफ़ी अच्छा सीखने को मिलता है। सो मैंने हमेशा से जब से मैं घोड़े रखना शुरू किया है मैंने या घोड़ों में मैंने जब से एंट्री की है तब से मैंने बालोठिया स्टड फार्म से बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ जानकारियाँ यहाँ से मुझे मिली हैं। घोड़ों को करीब से मैंने बालोठिया स्टड फार्म पे जाके सीखा है। सो बच्चा आपको कैसा लगा दोस्तों? ये बच्चा <clears throat> कैसा लगा? बछेरी आपको युवराज और चकोरी की बछेरी कैसी लगी आपको? और आपको कोयल कैसी लगी? आपको आर्यन कैसा लगा? ये आ, सबके बारे में <clears throat> आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और डेफिनेटली बहुत जल्दी हम लोग दूसरे व्लॉग के साथ आएंगे और तब तक हमारे इंटरव्यू वीडियोस भी साथ साथ में आते रहेंगे। आप लोग देख पा रहे हैं अभी हम लोगों ने झाला स्टड फार्म का लास्ट वीडियो डाला जाके जो कि बहुत ही ख़ास पसंद किया जा रहा है। और पैलेस लाइन की ख़ास जानकारी के लिए फिर से एक इंटरव्यू जो बहुत जल्दी आप लोगों के सामने आने वाला है। So thank.